नमस्कार दोस्तों, मैं राजकुमार ठेनू आपका स्वागत करता हूं अपने नए training प्रोग्राम में, जिसका नाम है MATLAB एंड Simulink। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, MATLAB एक बहुत ही पावरफुल सॉफ्टवेयर है। चाहे आप बीटेक कर रहे हैं, चाहे आप एमटेक कर रहे हैं या फिर रिसर्च स्कॉलर हैं, आपको MATLAB आना चाहिए। और मैं कह सकता हूँ, जहाँ कहीं भी डेटा एनालिसिस की बात होती है, विजुअलाइजेशन की बात होती है, जहाँ पर आपको प्लॉट्स बनाने हैं, वहाँ पर आपको MATLAB यूज करना पड़ेगा। MATLAB की मदद से आप अच्छे अच्छे रिजल्ट्स निकाल सकते हैं, जिससे कि आप रिसर्च पेपर इससे लिख सकते हैं, उसमें भी यूजफुल होता है। तो अब बात आती है कि MATLAB सीखा कैसे जाए। MATLAB सीखने के लिए बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, लेकिन एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड वे में इसे कैसे सीखा जाए, उसके लिए बहुत दिक्कत होती है। तो जनरली training प्रोग्राम्स रहते हैं, लेकिन उन्हें अटेंड करने के लिए आपको स्पेशल एक दो वीक या तीन वीक या फोर वीक जितना भी समय हो उतना समय देना होगा, जो कि आज की डेट में किसी के पास नहीं है। तो मैंने सोचा कुछ ऐसा कोर्स डिज़ाइन किया जाए जिससे कि आप घर पर बैठकर MATLAB और Simulink को आसानी से सीख पाएँ। तो उसी आपकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए ये मैंने कोर्स डिज़ाइन किया है। तो इस कंप्लीट कोर्स को बेसिकली मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, थ्री मॉड्यूल्स में। तो Module 1 है, इस Module 1 में सारे बेसिक्स कवर किए जाएंगे। तो कोई भी आप लैंग्वेज सीखते हैं तो सबसे पहले उसको, उसके आपको बेसिक्स आने चाहिए। आपको बेसिक आएंगे तो आसानी से आप उसकी किसी भी प्रॉब्लम को लेके उसमें इम्प्लीमेंट करना शुरू कर सकते हैं। तो Module 1 में आप वही सीखेंगे। Module 1 में हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन की, MATLAB का। MATLAB क्या होता है, क्या इसकी कैपेबिलिटीज़ हैं, क्या क्या इसके वर्जन्स हैं, क्या अपग्रेड हुए हैं, वो सब कुछ हम देखेंगे। उसके बाद MATLAB के बेसिक ऑपरेशंस के बारे में देखेंगे, MATLAB से आप क्या क्या ऑपरेशन कर सकते हैं। After that solving mathematical problems, अगर आपको कोई मैथमेटिकल प्रॉब्लम दी हुई है आप उसे MATLAB में कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। उसके बाद Advanced Plots, अगर आपके पास कोई डेटा है तो आप उसे कैसे प्लॉट कर सकते हैं, different different kinds of plots, तो उसे हमने एडवांस प्लॉट नाम दे दिया है। उसके बाद input output functions, then MATLAB function creation. MATLAB में बेसिकली फंक्शंस ही होते हैं, तो आप अपना भी फंक्शन क्रिएट कर पाएंगे, तो वो भी आप सीखेंगे। After that loops, control statements. तो इससे Module 1 को करने के बाद आपको MATLAB के बेसिक्स आ जाएंगे, आप कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना स्टार्ट कर सकते हैं। इन Module 2, जो आपने Module 1 में प्रॉब्लम डिजाइन किया है, बेसिकली आप चाह रहे हैं कि उसे कोई दूसरा पर्सन यूज कर पाए, तो उसे अगर आपको एक इंटरफेस प्रोवाइड करना है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जैसा कि आप जानते हैं डॉस है, डॉस आपको यूज करना है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, तो उसे यूज करने में उतना मज़ा नहीं आता है। लेकिन विंडो को अगर आप देखें तो विंडो को यूज करने में काफ़ी अच्छा लगता है, because window के अंदर ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है। तो MATLAB में भी अगर आप चाह रहे हैं कि अपने प्रोग्राम के लिए कुछ इंटरफेस डिजाइन कर सकें तो वो आप GUI की मदद से कर सकते हैं। उसके बाद signal processing tool box, image processing tool box और फिल्टर डिजाइन टूल बॉक्स, ये तीन टूल बॉक्स हैं जिनके बारे में हम Module 2 में सीखेंगे। उसके बाद Module 3, इसमें आप डीबगिंग ऑफ MATLAB प्रोग्राम्स, कोई भी MATLAB प्रोग्राम अगर आपके पास है, आपने लिखा है तो आपको तो पता ही होगा उस प्रो-, जो प्रोग्राम है कहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है। फिर भी आप आइडेंटिफाई करना चाहते हैं एग्जैक्टली कि आपने अपने हिसाब से तो प्रोग्राम सही लिखा है, लेकिन हो सकता है उसमें सिंटैक्स के हिसाब से कहीं प्रॉब्लम हो या फिर और कोई प्रॉब्लम आती है, तो आप उसे डीबग कर सकते हैं। और कैसे करेंगे बेसिकली उस चीज़ को हम इसमें बताएंगे। या फिर आपके पास किसी और का MATLAB का प्रोग्राम है, आप उसे समझना चाहते हैं, तो डीबगिंग अगर आपको आती है तो आप उस प्रोग्राम को भी समझ सकते हैं। तो debugging is most important part. अगर डीबगिंग आपको आ गई तो समझ लीजिए आप उस प्रोग्राम के मास्टर हो गए। तो मॉड्यूल 3 में ऐसे हम सीखेंगे। उसके बाद real time data acquisition from external hardware. अगर आपके पास कोई एक्सटर्नल हार्डवेयर है उससे डेटा एक्वायर करना है, this is the important part, because, uh, system में ही ज़रूरी नहीं है हमेशा आपको डेटा मिलेगा, आपको बाहर से भी रियल टाइम डेटा लेना होगा। तो उस डेटा को आप लेके और फिर MATLAB में प्रोसेस करके और फिर वापस एक्सटर्नल डिवाइस पे कैसे ले जाएंगे, तो उसे भी हम इसमें सीखेंगे। After that introduction to Simulink, Simulink का इंट्रोडक्शन हम देखेंगे। Simulink में आप मॉडल कैसे डिजाइन कर सकते हैं वो भी देखेंगे, और Simulink के अंदर भी आप एक्सटर्नल हार्डवेयर से कैसे इंटरफेसिंग करते हैं उसे भी हम इसके अंदर देखेंगे। तो इस तरीके से हमारे तीन मॉड्यूल में पूरा कोर्स डिवाइड है। So this is the course material for the participants, video lectures, lecture notes, practice sheets, MATLAB ebooks, MATLAB and Simulink webinars, online MATLAB resources, online quiz. ये सब कुछ पार्टिसिपेंट्स के लिए मटेरियल रहेगा। कोर्स के दौरान अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे को मेल कर सकते हैं on my mail ID matlabyrkt@gmail.com। I think आप एंजॉय करेंगे इस कोर्स को। Thank you.